नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ak Studio यूट्यूब चैनल पर और यह है ऑटोडेस्क Maya सीरीज का 11वां वीडियो और इस वीडियो का टॉपिक भी UV Unwrapping है बट ऑर्गेनिक मॉडल पर। तो चलिए समय की ज़्यादा बर्बादी न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और बुलाते हैं अपने दोस्त को Alesso Venom।
Welcome guys to part 11 of Maya unwrapping. और इस पार्ट में मैं सॉफ्ट सरफेस मॉडलिंग के ऊपर अनरैपिंग बताऊंगा और मैं आपको कुछ एक बोनस टूल भी बता दूंगा जो कि आप यूज़ भी कर सकते हो और मोस्टली लोग यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारा जो वर्क फ्लो है बहुत फास्ट भी हो जाता है। सो यहाँ पे हमारे पास एक करेक्टर है, उसको करेंगे हम अनरैप। तो सबसे पहले मैं बॉडी अनरैप करूँगा। तो यहाँ से मैं पहले वर्क स्पेस चेंज कर लेता हूँ अपना यूवी एडिटिंग के लिए। Then अपनी बॉडी करूँगा मैं आइसोलेट, अपनी बॉडी पे लगाऊंगा प्लेनर मैपिंग। इससे पहले मैं अपना ऑफ कर लूँ चेकर एंड ऑल। Now अब हम लगाएंगे कट्स। कट्स हमें कहाँ कहाँ लगाने हैं? मोस्टली कैरेक्टर्स में सेम होता है, लेकिन काफ़ी जो एडवांस करेक्टर है उनमें डिफरेंट होता है। तो अभी हम बेसिक्स के वर्क कर रहे हैं तो बेसिक कट्स में बताऊंगा। सो सबसे पहले हमें अपना हेड अलग कर लेना है, अलग इन the sense UVs में कट लगा लेना है। अलग वैसे नहीं करना, आपको सेपरेट नहीं करना, मॉडल आपकी पॉली सेपरेट नहीं करनी, सिर्फ कट लगाना है। नाउ मैं नेक पे भी लगाऊंगा। आपको you editor में आ रहा है शिफ्ट राइट क्लिक कट, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था। शिफ्ट राइट क्लिक करके हम कट लगाते हैं तो हमारी सीम लग जाती है। नाउ फिर से अब अगर हमें यहाँ पे हम लगाएंगे यहाँ तक सीम, और मैंने पहले एज सेलेक्ट करी अपने मॉडल पे, then UV editor में आया, यहाँ पे मैं शिफ्ट राइट क्लिक कट, ये लग गई हमारी सीम। ठीक है, तो अभी हम बेसिक कैरेक्टर कर रहे हैं। बेसिक कैरेक्टर में इतनी सीम्स लगा के हम फेस अनरैप कर लेते हैं जो कि ईजिली हो जाता है। बाकी जो एडवांस आप देखोगे उसमें कई कई लोग यहाँ भी लगाते हैं, ईयर्स पे भी लगाते हैं। तो ये एज ए कार्टूनी कैरेक्टर है और मोस्टली सारे कैरेक्टर अगर आप हैंड पेंट कर रहे हो, जब तक आप कोई ऐसा टेक्सचर नहीं लगा रहे जो प्री क्रिएटेड है और मे बी स्कैंड है किसी के फेस का, तब तक आप इसी से वर्क कर सकते हो। ठीक है, तो मैं शेल सेलेक्ट करता हूँ, अपना फेस अलग कर लेता हूँ और अभी के लिए बॉडी अलग रख देता हूँ। तो अब हम इसे करेंगे अनफोल्ड। तो अनफोल्ड करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप शेल सेलेक्ट कर लो, फेस सेलेक्ट कर लो। मैं फेस से करता हूँ तो मैंने फेस सेलेक्ट किए सारे फेसेस के। नाउ अब मैं शिफ्ट होल्ड करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा अनफोल्ड, अनफोल्ड पे आके छोड़ दूँगा। ठीक है, ये आपका अनफोल्ड हो जाएगा। लेकिन आपके में कोई इशू आ रहा है तो आपको करना क्या है, shift right click unfold, then ये जो बॉक्स बना है इस पर ला के छोड़ना है, then इसकी आपकी सेटिंग्स खुल जाएंगी। मेक श्योर आपका अनफोल्ड 3D on हो। अगर ये ऑन नहीं है तो आपको विंडोज़ में जाना है, प्रेफरेंस में जाना है, प्लगइन मैनेजर में जाना है, यहाँ आपको लिखना है अनफोल्ड।
जब आप अनफोल्ड लिखोगे तो यहाँ पे आपका ये अनफोल्ड 3D आ जाएगा। इसे लोडेड कर लेना एंड ऑटो लोड ऑन कर लेना। Then आप फिर से अगर आप अनफोल्ड में आओगे तो ये ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। तो हम नया यूज़ करते हैं अनफोल्ड 3D और ये हमें बेटर रिजल्ट देता है। ओके, now यहाँ पे आपको आने के बाद फिर then edit करना है। एडिट पे आने के बाद फिर रीसेट सेटिंग कर देनी है, तो आपकी सारी सेटिंग जो है रीसेट हो जाएंगी। Then अगर आप फिर अनफोल्ड करोगे तो कोई एरर नहीं आना चाहिए, से नहीं आना चाहिए। अगर आपको कोई एरर आता है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हो। नाउ अब स्ट्रेट कर लेता हूँ अपनी यूवीज़ को। तो ये हमारा हो गया फेस अनरैप। अभी के लिए मैं इसको बाहर रख लेता हूँ, बाद में हम सेट करेंगे सब अपना वंस एंड ज़ीरोज़ में यूवी टाइल में। तो चेकर्स हम चेक कर लेते हैं। तो बैक साइड में हेयर्स आएंगे तो बैक साइड का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, that's why हमने बैक साइड में ही सीम लगाई है, क्योंकि हेयर से हमारी सीम छुप जाएगी और हम ज़्यादातर ऐसी जगह सीम्स लगाते हैं जहाँ से हमें अपनी सीम्स ना दिखें। अब काफ़ी सारे जो टेक्सचरिंग सॉफ्टवेयर हैं उनमें सीम्स हटाने का ऑप्शन आ गया है, तो इतना लाइक प्रॉब्लम नहीं है, बट स्टिल अब हमें बॉडी करनी है। तो फेस हमें लाइक मोस्टली हम अगर यहाँ से छोड़ दें और आगे का देखें तो हमें काफ़ी सही है, ज़्यादा स्ट्रेचिंग भी नहीं है, मोस्टली काफ़ी जगह पे सही आया है, लाइक नोज़ माउथ यहाँ पे थोड़ी सी स्ट्रेचिंग है। तो मैंने जैसे कि बोला कि हम इस पर हैंड पेंटेड टेक्सचर या फिर खुद मैनुअली टेक्सचर करेंगे तो इतनी दिक्कत नहीं आएगी, और अब काफ़ी सारे टेक्सचरिंग सॉफ्टवेयर में हम ये चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, तो यूवीज़ इतनी प्रॉब्लम नहीं करती। बट तभी हम मिनिमम स्ट्रेचिंग अपने मॉडल पर आने देते हैं, ज़्यादा नहीं आने देते ना। बॉडी करते हैं, तो बॉडी के लिए भी कट्स आपको बता देता हूँ। सबसे पहले चेकर्स ऑफ कर लूँ मैं, जिससे हमें प्रॉब्लम ना हो एजिस देखने के लिए। तो सबसे पहले अपने जो हमारे हैंड्स हैं वो अलग करने होते हैं हमें, तो मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूँ और नॉडल पे आके शिफ्ट राइट क्लिक कट। ठीक है, आप अपनी सिमेट्री ऑन करके भी कर सकते हो अगर आपका मॉडल सिमेट्रिकल है और सिमेट्राइज्ड है। Then अगर सिमेट्रिकल सिलेक्शन ऑन करके सिलेक्ट करोगे तो बेटर सिमेट्राइज, और आपको फिर दो दो बार नहीं करना पड़ेगा। अभी मैं इसे समझाने के लिए कर रहा हूँ, तो जहाँ जहाँ कट लगाने हैं बेसिकली वो बता रहा हूँ मैं। तो इसके नीचे भी लगा सकते हैं, shift right click cut. Now अब हमें कहाँ कट लगाना है, हमें एज आ ये अगर देखा जाए तो हमारे ट्यूब है, इसको ओपन करना है किसी एक साइड से, तो हम नीचे लगाएंगे जिससे कि हमारा जो सीम है वो ना दिखे। तो मैं यहाँ से यहाँ तक लगाऊंगा। ओप्स, ओके, सो कट लगाना मैंने आपको बता दिया कैसे लगाते हैं। अब कुछ कुछ केसेस में ऐसे ये तो नॉर्मल है, लाइक अगर मैं यहाँ सेलेक्ट कर रहा हूँ और मैं लाइक हाई पॉली हो, मुझे पता ना हो कि ये वाला लूप इधर आ रहा है, मैं यहाँ टैप करूँ तो मुझे दिक्कत होती है कि ओह शिट लूप सेलेक्ट नहीं हुआ, अब लूप सेलेक्ट हो गया, या मुझे डबल टैप करना है, फास्ट करना है तो लूप ज़्यादा आगे चला गया। तो एक जो बोनस टिप है मैं आपको एंड में बताऊंगा, लेकिन वो टूल में बता देता हूँ अभी, वो है ये 3D cut and sew tool. इससे क्या होगा, देखो टैब होल्ड करा, बूम लग गया, टैब होल्ड, बूम, यहाँ पे टैब होल्ड करा, क्लिक, सीम। कितना फास्ट है, है ना। आपको मैनुअली कुछ करना ही नहीं पड़ा, सिंपल से आपको टैब होल्ड करना है, क्लिक करना है और लग गया। इसका एडवांटेज क्या है, पहली चीज़ तो ये कि हमें एज लूप सेलेक्ट करने की अब ज़रूरत नहीं है, हमें मैनुअली यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, डबल टैप करके फुल लूप नहीं आ रहा है वो वाली दिक्कत नहीं है। तो काफ़ी ईजी हो जाता है हमारा काम करना। लाइक अगर मैं लेग्स की बात करूँ तो मैं यहाँ पे टैप करूँगा और ये कट लग गया। कहाँ से आएगा टूल, यूवी में 3D and cut sew UV tool. Mostly मैं पहले भी कट वाला यूज़ करता था, जैसे मैं ट्रेडिशनली बता रहा था आपको एज सेलेक्ट करके करो। तो अगर आपको दिक्कत हो रही है इस वाले टेक्निक से, बट मेरे को तो काफ़ी सिंपल लगता है, अगर आपको दिक्कत हो रही है तो पुरानी टेक्निक यूज़ कर सकते हो कि लूप सेलेक्ट करा, यहाँ यूवीज़ में आया, shift right click cut, okay, और या फिर आप ये भी टूल यूज़ कर सकते हो। नाउ मैं अभी इस टूल को यूज़ कर रहा हूँ, आप अपना ट्रेडिशनल जो मैंने बताया है वो टूल यूज़ कर सकते हो। अब इस टूल में थोड़ी और मैं चीज़ें बता देता हूँ। लाइक अगर आपने बाई चांस यहाँ लगानी थी और आपका लूप यहाँ लग गया, सीम जो है उसको हटाना हो तो क्या करना है, जैसे हम सिलेक्शन हटाने के लिए कंट्रोल होल्ड करते हैं then select करते हैं जिसको, तो हमारा सिलेक्शन वो हट जाता है। सेम इसमें भी ऐसी है कि अगर हमें अपनी जो कट्स लग गए उनको हटाने हैं तो कंट्रोल होल्ड करना है, लेकिन इसमें मैं टैब भी होल्ड करूँगा क्योंकि टैब से हमारा लूप आता है तो मुझे लूप हटाना है, तो मैं टैब भी होल्ड करूँगा, कंट्रोल भी होल्ड करूँगा, इस पर टैप करूँगा और ये पूरा लूप हट गया। ठीक है, सेम अगर इस टूल को आप अगर आप यूज़ कर रहे हो और इसके और भी अगर आर में जानना है तो यहाँ पे ये टूल का ये जो ऑप्शन है इस पर डबल टैप करोगे तो इसमें सारे शॉर्टकट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो अभी के लिए मैं इसमें आपको कट्स बता रहा हूँ कि मेन मेन हमें कट्स कहाँ लगाने होते हैं, और मैंने जो बेसिक टूल बता दिया वो। अगर इस टूल के बारे में एक स्पेसिफिक आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैं उसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अगर आपको पुराना टेक्निक ही अगर आपको ईजी लगता है जो मैं नॉर्मली कर रहा हूँ तो आप पुरानी टेक्निक यूज़ कीजिए।
बट पुरानी टेक्निक अब पुरानी हो गई है। लाइक ऐसे सेलेक्ट करो, फिर यहाँ पे आओ, फिर इसको सेलेक्ट करो, कट करो, it's kind of boring. और वैसी अनरैपिंग बहुत बोरिंग है। So still now UVs, cut and sew, hold tab, oops, hold tab, boom. तो हमें बेसिक बेसिक जो हमें अपने कट्स लगाने थे वो हमने लगा लिए हैं। अब इसको हम कर सकते हैं अभी अनरैप। एक कट और मैं लगाऊंगा वो यहाँ। नाउ दोनों हैंड्स अनफोल्ड हो गए, cut, fold, unfold, same with legs. Okay, now fingers.
Okay, so basically सब हो गया हमारा, बस अब हमें मैनेज करना है। ये हैंड भी कर ही लेते हैं, अनफोल्ड अनफोल्ड। सो हमारा मॉडल जहाँ से हमें कट्स लगाने थे ऑलमोस्ट हो गया है, बाकी अब हम करते हैं लेग्स का। सो लेग्स को आप फिंगर्स की तरह कर सकते हो जैसे आपने हैंड का करा था, like this. Oops, my mouse. Okay, same here. Okay, so अभी तो हमारा ये हो गया। अब इसको करते हैं unwrap. Where are legs? Main foot, not legs. I'm holding, just pressing G to repeat the last command. Okay, check कर लेते हैं। ऑलमोस्ट सब बढ़िया ही है। Now it's time to manage UVs. Okay, so सबसे पहले अपनी जितनी भी UVs है उनको स्ट्रेट कर लेना है। स्ट्रेट इन the sense की मतलब लाइक रोटेट करके स्ट्रेट कर लेना है। UVs की जो UV है उनको स्ट्रेट नहीं करना। ओके, तो सारी UVs हमने स्ट्रेट कर ली। अब इसको करते हैं यूनिफॉर्म। तो यूनिफॉर्म के लिए मैंने पिछली वीडियो में बताया था, सारी UVs select करनी है, then shift right click layout, then इसका बॉक्स खोलना है, यहाँ से सब रीसेट करना है, और मैं इसको भी एज अ 4K दे रहा हूँ, लाइक अगर हमें स्नैपशॉट वगैरह निकालना पड़ा तो, ठीक है। और preserve 3D ratio on, stack similar off करा हुआ है, पैडिंग मैं 5 दे देता हूँ और टाइल पैडिंग भी 5। ओके, सेल डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूट करना है, अप्लाई। ओके, सो अभी ये यूनिफॉर्म हो गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको दिख रहा है कि मैनेज भी हो गई हैं, मतलब लाइक यूवी टाइल में सेट भी हो गई हैं, बट हमें अभी मैनुअली करना है। ऐसा कोई भी किसी भी इंडस्ट्री में आप जाओगे तो बहुत बेकार मैनेजमेंट मानी जाती है, लाइक ऑटो से करना। तो मैनेज करते हैं। ओके, सो अभी मैं ऐसे मैनेज कर रहा हूँ, लाइक सिंपल वे में रख रहा हूँ। अगर आपको एक कैरेक्टर ऐसा करते हो लाइक जिसमें आपको काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स हैं, इवन क्लॉथ्स भी आप एक ही शीट में रखना चाहते हो, तो आप इसको बाकी जो है रोटेट करके भी लगा सकते हो। कैसे? लाइक सपोज़ इसको मैं होल्ड कर रहा हूँ मैं ये, जिससे कि ये स्नैप होके रोटेट हो। इसको मैं ऐसे लगा सकता हूँ, ठीक है, मुझे और स्पेस मिल गया। बाकी ये चीज़ मैं यहाँ लगा सकता हूँ, इनको अपने मैं यहाँ लगा सकता हूँ। कैसे भी करके जैसे ही मैनेज करना है वैसे मैनेज कर लो, ठीक है। और let's suppose मैं थोड़ा सा इसका साइज़ इंक्रीज़ करता हूँ, ठीक है। तो ऐसे आप मैनेज कर लेना। बाकी और भी मैनेज कर सकते हो जहाँ आपको टेक्सचर रेजोलेंस ज़्यादा चाहिए, तो जैसे कि मैंने बताया कि जहाँ कम चाहिए, लाइक हमें फुट है तो उसके नीचे का इतना ज़रूरत नहीं होता तो उसको हम छोटा कर सकते हैं। और फिंगर्स का हमें शायद चाहिए होता है सम केसेस में, लाइक क्लोज शॉर्ट्स होते हैं, तो हम फिंगर्स का टेक्सचर जो यूवीज़ हैं उनका साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं, उनको स्मॉल करके यहाँ डाल देंगे, बाकी और एरिया बढ़ जाएगा, इनका साइज़ इंक्रीज़ करेंगे तो और लाइक मैनेजमेंट वो आपको अपने हिसाब से करनी है, वो ज़रूरी नहीं होता कि हर किसी में सेम हो, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कैरेक्टर अनरैप, ठीक है। सेम आपको क्लॉथ्स पे भी ऐसे ही करना है, तो वो मैं थोड़ा स्पीड प्रोसेस से दिखा देता हूँ कैसे करना है।
ओके, सो अभी मैंने जो यूज़ करा वो करा ऑप्टिमाइज़, तो वो आप शिफ्ट राइट क्लिक, यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ है, उसे यूज़ कर सकते हो। तो उससे यूवीज जो कहीं स्ट्रेची सी हो रही होती हैं तो वो ठीक हो जाती हैं। लाइक मैं दिखाता हूँ क्या फ़र्क पड़ा है। मैंने अनफोल्ड करा तो यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा था, मैंने ऑप्टिमाइज़ किया तो स्ट्रेचीनेस थोड़ी कम हो गई और यूनिफॉर्म होता गया। लाइक मैं जी प्रेस कर रहा हूँ तो उससे रिपीट हो रहा है जो लास्ट कमांड है जो कि ऑप्टिमाइज़ है। ओके, बाकी स्ट्रिप आप ऐसे भी छोड़ सकते हो, वरना उनको स्ट्रेट करके लाइक जैसे मैंने भी कट्स लगा दिए हैं, बाकी आप मैनेज कर लेना। मैं अभी मैनेज नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी ऐसे करूँगा तो। और स्ट्रेट एंड व्यू भी कर देना। सो आपको स्ट्रेट रखनी है सारी स्ट्रिप्स, लाइक जैसे कि ये देख रहे हो कम्प्लीटली स्ट्रेट आ गई। सेम और भी लाइक एक एक को करके करना, अनफोल्ड स्ट्रेट एंड यूवी। लाइक देखो यहाँ पे एरर आ रहा है, इसको ठीक कैसे करना है, और मैं जैसे वर्क करता हूँ शायद आपको इससे अच्छी तरीके से पता हो। लाइक मोस्टली स्ट्रेट रखो, ज़्यादा स्ट्रेट नहीं, लाइक कम्प्लीटली आपको स्ट्रेट नहीं रखनी, बट हाँ ऑलमोस्ट स्ट्रेट रखनी है, ठीक है ना। अगर आप अब करोगे स्ट्रेट एंड यूवी तो एकदम परफेक्टली हो जाएगी। ओके, ऐसे ही आपको सारी स्ट्रिप कर लेना जो जितनी भी स्ट्रिप्स हैं। तो बस अभी के लिए इतना ही है। Arrangement and layout, stack shells, ये सारी चीज़ें एक अलग से, जिसमें सिर्फ टूल्स की चीज़ें बताऊंगा, जिसमें अनरैपिंग नहीं होगी, बस टूल समझाऊंगा। तो अभी के लिए तो इतना ही है। Thanks for watching.